इस उन्वान को नाम दिया जाता है इस उन्वान को नाम दिया जाता है मनसूखी का पुरान शरीफ में बहुत बड़ी तादात के अंदर ऐसी आयात मानी जाती ही कि जिनकी जिनका हुकम मनसूख हो गया तिलावत कर लिए पढ़ेंगे आप खबरदार अमल नहीं करना उसका अमल करोगे तो दिन के खिलाब हो वो आयात फिक्स भी नहीं हैं वो मकररर भी नहीं वो रसुल्ला साथम ने उन मेंसे किसी एक आयत के बारे में नहीं कहा था कि ये कैंसल ये मनसूख ये ते कौन करेगा कि गराण में कौन-कौन सी आयत ऐसे जिस पर अब अमल नी किया जाएगा या बंसूक होगी कौन ते करेगा अगर ऐसी कोई आयत होती तो सहावِ खुरान जिन पर खुरानमा जोलवत हो बता कर जातें कि अभी इस आयद को सिर्फ तिलावत करना इस पर अमल भगात करना एक आयत के में ने कहा दोभया कि बात के लोक त्रह कर रहे हैं बात के लोकों मेंसे किसी ने कहा कि 15 सौ आयते ऐसी हैं है किसे ने का दाइशु आयते ऐसीं है अमाम सुयूत ही ने कहा अलिट हां के अंदर के एक की साथ है बलके वहीं पर पर एक जिगाएं किस आयते ऐसी ईसीं शायच्ण अपने पूह चाहते हैं जिसके उपर अमल नी किया जाए गए लोना हो जाएगा पर और मनसुख ही क्यों है इन दोनों पर एक साथ अमल होना मुम्किन नहीं है ये पहले नादिल हुई थी ये बात को नादिल हुई इस से पिछला हुक्म मनसुख हो गया मनसुख कैसे हो गया हुई ये दोनों पर एक साथ अमल करना मुम्किन नहीं था अब ये बात का हुक्म वैलिड है पहले पहले आयत पढ़ना है आज भी इसका मतलब दोनों में कैंटरिक्शन है तदादे खुरान थी नायात है और ये खुद खुरान कहता है अफला ये तदब दादे तुम तदबर नहीं करते खहर है गोर फिक है कि विछ बन करकें तुम तदबर नहीं करोगे तुम तदबर नहीं की तरफ से नहीं होता तो इस खुरान के अल्ला का कलाम होने की एक दलील ये दे रहा है एक खुरान का आर्गुमेंट के इसके अंदर तुमें कंट्रडिक्शन नहीं मिलेंगे दो आयाद ठकराती में नहीं मिलेंगे बनसुखी का तो मतलब ये कि उनके हुकम एक दूसरे के खिलाब और वायाद ठकराती हैं अपस में अचाए ये तो वह हिस्सा था ये बहुत है अब ये एक लंबा मौदू है मैं और मैंने बहुत से मौदू है अलग से इस मौदू के उपर तफसील से बयान किया है या तक्री हैं कि उनको पढ़ना है उनकी तिलाबत बागी है उनका हुकम मनसुख हर गिर अमल नहीं करना है ऐसी भी आयात मैंने जाती है कि जो पुरान में थी पुरान में थी उनकी तिलाबत मनसुख हो गए या उनकी तिलाबत मनसुख हो गई या ये पहला हिस्सत होता कि तिलाबत पढ़ना है और अमल नहीं करना है और दूसरे दूसरी मनसूखी ऐसी है कि जहां हुक्म बागी है तिलावत मनसूख हो गई जब हुक्म बागी है तिलावत क्यों मनसूख हो गई उसमें से क्यों निकाल दिया गया मिसाल के तोर पर यह आयत मैंने हवाला इसका यहां से दिया है तफसीर दूर्शे मंशूर से है जहां पर حضرت इबन इबास रदिल्ला से रिवायत अब कि हद्द अमर कड़े हुए अल्ला की हद्थतना की बुखारी शरीफ में बड़ी तफसीर के साथ में यह जिए से पो तफसीर के साथ में ये लगत तर्रीज के लिए लिए ह में छी पिकार ला तालाकि के साथ मभूस किया, उनपर किताब को नादल फर्माया, जो अपर नादल हो असमें रजम की आयती यह पत्थर मार मार के खाला कर दिना, ये आयत पुरान में थी, हमने उसे पढ़ा और या आगरी भी पढ़ी जाती है वो बाकी हिसा जो है उसका वो और दूसरी बहुति के अंदर है और हो चाइए यहां पर इतना है कि यह जो तफिर हमारी तफिरों में भी आगी है क्वैकि की बुला अगर ब्धुर्ग कोई मर्द और बुद्र आरग बद्रग ऑुर्द मौंभरों अगर बद्कारी करें तो उनको लासमन तुम रज्ञ에도मकर देना उनको रज्ञ कर देना और फिर रसूल अमर्ण ने फर्माया कि रसूल ने रजम किया और हमने बाद में रजम किया और मुझे डर है कि लोगों पर एक जमाना लंबा होगा तो कोई कहने वाला ये कहेगा कि हम किताब उल्ला में तो रजमी वाली आयत नहीं पाते Allah Ta'ala के नादी करता फरेदे को इस तर्द करके करने के वजया से लोग उम्रा हो जाए गए यह अब हदात मर्रुद्ध रानों यह फर्माना है कि हम पढ़ते थे इस आयत को गुरान के अंदर अब नहीं है यह क्यों नहीं है حضرت عمر की दोर में बात ये नहीं हो रही कि हमसे पिछले दोर प्ढ़ी जाती थी حضرت عمر हयात है जिस वक्त वो कहरे हम पढ़ते थे पुरान में थी और अब नहीं है حضرت عمر अमेरिलमूमिनी रहे पुरान का वो नुस्खा जिसके जिसको जिसकी किताबत रसलुला साथ समें करवाई थी वो नुसका उनकी साथदादी हदस हथा के पास था जब वो अमिरिल मुमिनी थी उसमें दर्ज करा देते अच्छा हुपास को बलाते उन से पढ़वाते कि यह तो पढ़ते थे अगर पढ़ते थे तो ते दर्ज होती उसकी गवाहियां दिलवाते यह सिर्फ हदस्थ अमर के पास बात आ रही है कि हम इसे पढ़ते थे और कुरान के अंदर मौजूद थी और अब नहीं है तो बड़ी सीरिस बात ही है प्र कैसे मानेंगे कि करूरान के अंदर नहीं है और फ्र केते हैं गयर मुस्लिमों को उनके उपर जब हम कहते है कि तुमारे यह दोर लेय हुआ कि द यह सही तरीन किताब है जिए तुम मानते हो जो आयते थीं और अब आप नहीं है का और ये बुखारी शरीफ का या बुखारी की किताब का उर्दो तर्जमे का आख से वही तक्सील के साथ में मैं इसे दोबारा नहीं पढ़ रहा वक्त की वज़ा से जिसका कुछ इस्ता महाँ पाया है कि हदुत तुमर्ण ने कहा कि ये लहन नादिल फर्माया हकसात में गुरान को और अस तर्ण के अंदर किताब ल्ला के अंदर हम आयत रिजम थी और हम उसे पढ़ते थी कब निकल गई इसका कोई तक्रहा नहीं कैसे निनिकल गई कोई तक्रहा निया और कैसे ये एक तशकिरा है वो कोई बहुत मदबूत बहराल पैनल को आयत पूरी सुन ली जा इसका एक टुकड़ा जो है वो शुरू के हिस्ते तक या आदी अलबतता का तक ये तो मौत्ता इमाम मालिक में है और नकाला मिन अल्लाह वाल्लाव अभिदुन हकीम अल्ला की तरफ से ये चीज़ एक ऐसी है कि जो ताकि लोगों के लिए एक अविरत का सामान हो जाए और अल्ला प्राकत वाला भी है ये पूरी पूरा हिस्सा जो है ये बात का और टुकड़ा जो है या पूरे को मिलाने के बाद ये बहखिक के अंदर राकिम में कुछ और दूसरी किताब हो ये ये कहा जाता है कि य अर्प ये खनिया और अब नहीं है गौरानके लिए और अर अमल इसके अरहे अमल भी तो नहीं होता इसके मताबिक ये तो कहा जा रहा है कि बुड़ा अमर तो बुड़ा और जब दестно करें इसके अंदर engagement करें ये बुड़ा मर् तो बूरा और घ्रशविदा भीख हो तक्ट बदर्ग जो हूँ तो असल में तो बात यह है कि यह कहा जा रहा है कि ने अमल यह वो उसके उपर ओगा और तिलावत मजभू हो गई तो यह कैसी आयद थी बहराल यह आयत गई कहां? ये थी यह ने थी? लेकिन वो आयत कहां गई? वो यही अलब आइस भी जाने थे? इसके बारे में भी एक रवायत हमें मिलती है वो रवायत इबन माजा में है xuद्रत आशा फर्मादी है के ये दो आयते मेरे पास लिक्षिवी थी अब ये दो उन्हीं के पास थी बस कहीं नहीं थी अब कहीं नहीं थी हाफिस पढ़ रहे थे नहीं पढ़ रहे थे उसमें से एक आयत और रजम थी और रिरावतुन कभीर कि अगर कोई बड़ी औरत दस मरतवा अपना दूद किसी को पिला दे तो फिर वो उसके लिए महरम हो जाती अब ये मुस्लिम के अंदर इसके उपर आदिस हैं इसके अंदर मुस्लिम शरीफ के अंदर कि ये थी और तो ये ये अदर आशा कहरी है कि ये थी तो कहा कही तो आएते मेरे पास थी और वो गंदे के नीचे रख्यों ही थी जब रसूल्ला साथ सलम का इंतिकाल हुआ तो बकरी हम लोग हम उसमें लगे वे थे तत्वीर और परिशानी के अंदर एक बकरी आए खागे लिए थी अल्हा से जब से हफ़ास से पुछकर हदरत हफ़सा के पास जो नुख़ा था उसको जब कमपेर किया था तो उस वह आती है बात की यह आयते बही यह थी और दाखिल की थे चाहिए वो बकरी खा गएं यह नहीं खा गए चाहिए वह थाओ लगे किया नहीं थी तो असरत अब कि उनका एक कुरान के अंदर एक शोशा भी मनसूफ नहीं कुआ ये अल्ला का किलाब हर इससे पर अमल करना है जब ये उनके अंदर कंड़रिक्शन ये तदाद वो लोग समझ रहे हैं उस तदाद को वह हल नहीं कर सके तो वह कहें कि हमारी समझ में नहीं आया पहले लोग कहत है ना कि ये इन पांच का भी को इतदाद रिवो कर लेगा हमारी समझ में नहीं आ रहा है ये क्यों कहते हैं कि ये हैं मनसूफ एक शोशा भी मनसूफ नहीं अल्ला कि कलाम में और पिर ऐसी मनसूफ ही कि हुक्म बागी हो तिलावत मनसूफ ये सारा शर है